बॉल को दो बार मारना अगर आप गेन को दो बार मारते हैं, तो आप आउट हो जाते हैं जब तक कि आप अपने विकेट का तहफ़ज ना कर रहे हो या ये हादसाती तौर पर हुआ हो ऐसी सूरत में आप आउट नहीं होंगे स्ट्राइकर गेन को दो बार मारने पर आउट है जब गेन खेल में हो तो अगर इस शक्स के बदन के किसी हिस्से में लगे या इसके बैट से टकराए और किसी फील्डर के जिरिये गेन को चूने से पहले वो जान बूझ कर इसे अपने बैट या जिसम से दोबारा ठोकर मारता है यहाँ बुन्यादी लवज है जान बूझ कर लेकिन अगर इसके बरक्स हुआ हो तो बैट स्मेन बदस्तूर खिलता रहेगा दूसरे अलफाज में गेन को गेर इरादी तोर पर दोबारा ठोकर लगने को शुमार नहीं किया जाता है बैट स्मेन को अपने विकेट की हिफाज़त के लिए बॉल को दोबारा मारने की इजाज़त है वो अपना बैट या जिसम के किसी भी हिस्से का इस्तमाल कर सकता है अलबर्ता वो उस हाथ का इस्तमाल नहीं कर सकता जिसमें बैट पकड़ा हुआ नहीं है आप अपना विकेट बचाने के लिए गेन को दोबारा मारने के वास्ते ऐसी सूरत में अपने बैट का इस्तमाल नहीं कर सकते हैं जब इससे कैच में रुकावट पैदा हो बैट्समेन ऐसी सूरत में किसी फील्डर को गेन वापिस करने के लिए भी दोबारा मार सकता है जब फील्डर ने उसे ऐसा करने की इजाज़त दी हो अगर आप उसकी थोड़ी और वज़ात चाहते हैं तो ब्लू बुक का जापता 34 देगे जिसमें आपको वो तमाम बुनियादी मालूमात मिल जाएंगी जिनकी आपको जरूरत